हेलो व्यूवर्स क्या आप भी परिशान हैं आपका वाटसप का डेटर दिलिट हो गया और आप रिकुवर नहीं कर पा रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले आप फाइल मेनेजर में जाएए फाइल मेनेजर में जाकरके आप देखिए वाटसप चाहे सेलेक्ट कर लीजे तो यहां पर डेटा दिख जाएगा यहां तो आप सीधे इस फोल्डर को क्लिक करिए और यहां पर देखिए वाटसप मिलेगा तो यहां जब जाहिएगा आपको तो यहां पर डेटावेस मिलेगा जिसमें आठ आइटम जो करेंट के हैं वो दिख रहेंगे जो जुलाई के डे आपको दिख रहेंगे तो करेंट सेवन डेज के डेटा इसमें दिखेगा तो वहां से आप उसको रिकवर कर सकते हैं अब आप यहां पर चलते हैंगे कि स्टिकर आपको देखना यहां पर चलते हैं आप मीडिया में जाते हैं मीडिया में जाके वाटसप स्टिकर आपके द उसको recover कर सकते हैं अब whatsapp images आप recover कर सकते हैं जो आपने भेजिया या आपकी private है अब ये देखे जिसमें whatsapp voice notes दिखा रहा है तो जो note आपको चाहिए तो आप आप recover कर सकते हैं यहां पर जाइए देखिए no media करके दिखा रहाएगा यहां पर आप देखे voice इतनी पड़ी हुई है इसको recover कर सकते हैं लेकिन इसको rename करके तब फिर आपको recover करना पड़ेगा उसके लिए आपको whatsapp न इंस्टॉल करके पर से इंस्टॉल करिएगा तब आपका voice note आएगा whatsapp document आ सकता है यहां से private है sent है कैसा है देखे no media करके सब आ रहा है एनिमेटेड जेफ है दोटो whatsapp audio है यहां पर तो अगर आपने भेजा है तो वो भी और जो private है वो भी यहां पर सब दिख रहा है तो उसको आप recover कर सकते हैं अगर इस तरह से आप recover नहीं कर पाते मीडिया में जाने के बाद भी तो यहां से देखिए trash data खाली पड़ा हुआ है share data तीन है जिसमें आपने किसी को share किया है तो इस तरह से हम अपने data को find out कर सकते हैं लेकिन इस तरह से अगर नहीं आता है तो हमको whatsapp में जाना पड़ेगा वहां पर जा करके आपको whatsapp में जा करके आपको setting में जाना पड़ेगा, सेटिंग में जा करके आपको चैट पर जाना पड़ेगा, चैट में जा करके आपको चैट हिस्ट्री आप देख सकते हैं, जिसमें चार फैसल्टी आपको मिलेगी, आप सब tis chat को delete कर सकते हैं subject को clear कर सकते हैं subject को archive कर सकते हैं और export कर सकते टो export जब आप करिये हैं तो Google Drive में से अगर आपका WhatsApp connected है तो वहाँ पर आप Export कर पाईएगा अब आपका Chat बैक अब दिखाएगा यहां पर तो बैकस तब दिखाएगा जब आपने उसको गूगल ड्राइब में बैक अप किया होगा बैक अप यूर मैसेज और मीडिया टू गूगल ड्राइब और आपका मैसेज भी इंटर्नल स्टोरेज में वापस आजाएगा अब बैक अप करने के लिए यहां पर दबाना पड़ेगा तो वो बैक अप कर देगा आपकी जो भी डेटा होगा उसको वो बैक अप कर रहाएगा अंड्रेट पर्सेंट बैक अप हो गया अब यहां से फोन से करनेक्ट करना पड़ेगा और तब पिर वो बैक अप करेगा एंड्ट एंड एंड एंड्रिप्टेड बैक अप करेगा गूगल राइव सेटिंग करना पड़ेगा You are currently backing up to Google Drive for added security You can protect your backup and end-to-end encryption Backup to Google Drive daily अब यहां पर हमने set किया है कि रोज आप backup करो और email दे दिया है उसको backup using cellular अब cellular backup यूज करेगा include अगर video कर दीजेगा तो आपका video भी ले लेगा आप मुझको video include नहीं करना है तो हम video नहीं देंगे इस तरह से आप Google Drive में अगर save करते हैं अपने data को तो बहुत easily आप उसको recover भी कर पाएंगे So this is all today viewer, if you like this information please share and subscribe my channel रतन अगरवार, IT Informer आप हमको Instagram, Facebook, Twitter सब पर follow कर सकते हैं और आप मेरा Telegram channel join कर सकते हैं जहां आपको support मिलेगा, Instagram पर आप personal message करके आप contact कर सकते हैं, अगर आपकी कोई query है तो आप पूछ सकते हैंगे और सबसे अच्छा तो यह है कि आप YouTube video को open करियो और उसमें comment में जाकर के अपने question को पूछ लीजे तो और प्रिपा करके subscribe करके press bell दबाईएगा तभी आपको notification मिलेगा और आप फरदन हमसे YouTube पे contact कर पाएंगे so thank you viewer if you like this information please support me need a watch time and subscriber and your whole support thank you